1050 गज में हमारा ये फार्म बना हुआ है। उसमें आप देखेंगे लाइट्स भी हैं, जो हमारा शेड है, डॉग का भी है, गोट का भी शेड है, हमारे अपने भी हाउस होल्ड कंजप्शन है, फ्रिज भी चलता है और हमारी मोटर भी चलती है। ये सारा इसी से चलता है।
नमस्कार दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में एक वरदान के बारे में बताएंगे। भाई हमारे लिए तो वरदान ही है ये। जैसे आप पिताजी के पीछे देख रहे हो, पिताजी क्या है ये बताओ थोड़ा सा इस बारे में।
ये solar yojana है और ये 3 HP की योजना है। इसमें 10 पैनल हैं। एक पैनल की कैपेसिटी जो है 300 वाट है। आप देख रहे हैं 10 पैनल है तो 3 किलो वाट का ये सिस्टम है।
और मैं आपको बता दूं ये जुगाड़ भी है, क्योंकि ये तो गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है। पीछे हमने इन्वर्टर लगा रखा है, उसके बाद बाद में जाएंगे। अच्छा जी ये बताओ, पिछले 4 साल हो गए हमें लगवाए हुए इसे। अगर हम 1500 रुपये के हिसाब से भी अगर महीने का बिल जाता है गाँव में, ठीक है, तो उस हिसाब से कितनी आप सेविंग कर चुके हैं?
लगभग 70 से 80 हज़ार की हमारी सेविंग हो चुकी है। इस
और उसमें आपने जो है जो खेत में सिंचाई हो रही है वो भी इससे ही हो रही है।
हमारे लिए एक पंथ दो काज है ये जो हमारी योजना है। कैसे? क्योंकि इससे हमारा जो 10 बीघा लैंड है उसकी सिंचाई भी होती है और हमारा फ्रिज इससे चलता है, पंखे इससे चलते हैं, हमारे डॉग के पंखे इससे चलते हैं, कूलर हमारा इससे चलता है, सारे अप्लायंसेज जो हैं हमारे इसी से चलते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मोटिव ये है, जो भाई बिजली के बिल से परेशान हैं और प्लस जैसे खेतों में लाइट आती है, रात को आती है, ठीक है, रात को वो लोग जाना प्रेफर नहीं करते, भाई रात को जंगल में जाना ठीक भी नहीं, खेत में जाना ठीक भी नहीं, तो उन भाइयों के लिए ये वीडियो है। जैसे कि हमारा फार्म 4 साल पहले बनाया था पिताजी ने, शायद बहुत लोग जानते भी होंगे, कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे। हमने यहाँ पे गोट farming की शुरुआत की थी और यहाँ पे डॉग्स भी हैं हमारे। तो यहाँ पे हमने लाइट लेने की कोशिश करी, हमें किसी कारण मिल नहीं पाई। क्यों नहीं मिल पाई थी जी?
वो इसलिए नहीं मिल पाई क्योंकि गांव से हमारा जो खेत है आधा किलोमीटर है और उसके लिए जो एस्टिमेट बनेगा उसका लगभग 2 लाख रुपए हमें खर्चा देना पड़ेगा, क्योंकि 25 का ट्रांसफार्मर लेना पड़ेगा, लाख रुपए से ऊपर जो है ट्रांसफार्मर आएगा और पूरी लाइन का जो खर्चा हमें पे करना पड़ेगा।
जी जी, मतलब वो टेक्निकल रीज़न है, दूरी ज़्यादा है।
टेक्निकल है, हाँ, उसको नहीं दे सकते।
तो हमें एक सज्जन ने, और हमने थोड़ा YouTube पे भी सर्च किया था, इस योजना के बारे में पता लगा कि kusum yojana है एक, जिसमें सोलर पैनल दिए जाते हैं, एक वाटर पंप दिया जाता है और फिटिंग भी लगवा के देते हैं और सब्सिडाइज होता है ये, ठीक है ना।
इसमें 56,580 का डीडी लगा था हमारा। इसके लिए कुछ ज़रूरी चीज़ें होती हैं, जैसे बोरिंग अपना होना चाहिए, वाटर लेवल बताना होता है, बोरिंग का सर्टिफिकेट जमा कराना होता है। और ये जो योजना मिलती है जिला कृषि अधिकारी के ऑफिस से मिलती है, उसके लिए हमें बोरिंग का सर्टिफिकेट, हमारा डीडी, ये सब देना पड़ता है। आप ये देख रहे हैं यहाँ से हमारा बोरिंग है लगभग 50 फुट दूर है। वो आप देख रहे हैं हमारा पूल है
जहाँ वो पूल है ना वहाँ पे है, ठीक है, वहाँ मोटर है,
और इसको हमने पानी उसका हम वहाँ इकट्ठा कर लेते हैं और लगभग 1 लाख लीटर का कैपेसिटी है हमारे पूल की, जो इकट्ठा हो जाता है, फिर हम अपने खेत में छोड़ देते हैं और उससे सिंचाई हो जाती है।
प्रेशर से छोड़ देते हैं उसको।
दो दो क्यारी करके भर जाती है।
जी जी।
लगभग 1 से 1.5 बीघा ज़मीन हम इससे रोज़ भर लेते हैं।
और मैं आपको दिखाऊं कि हमने जो यहाँ पे ना थोड़ा कस्टमाइज़ भी करा है इसे, जो मतलब हमें गवर्नमेंट के थ्रू मिला था, और 56,000 का डीडी गया था हमारा उस समय। तो ये 3 किलो वाट का है, 10 पैनल हैं। ये 2 पैनल हमने बाद में बढ़ाए हैं अपनी रिक्वायरमेंट के लिए, क्योंकि हमें लोड भी चलाना था।
और यहाँ देखते हैं ये 10 mm की तार लगा रखी है इसके अंदर, और ये नीचे से जो कि जा रही है अंडरग्राउंड है और वहाँ पहुँच रही है सीधा, वहाँ पे भी आपको लेके चलेंगे, ठीक है। और मैं आपको चीज़ दिखाऊँ, यहाँ पे हमने ना और भी पैनल लगा रखे हैं और बैटरी अपने लगा रखे हैं। ये बैटरी का खर्चा हमारा था, ये जुगाड़, जो जुगाड़ का वर्ड मैंने यूज़ किया ना, इसके लिए करा है। यहाँ आप देख सकते हैं 2 बैटरी लगा रखे हैं 165 एम्पियर के, और यहाँ पे सोलर इन्वर्टर लगा रखा है। अभी ये सोलर इन्वर्टर अभी बना है, ये पहले यहाँ पे नॉर्मल इन्वर्टर था ल्यूमिनस का, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पर एक भाई ने यहाँ पे ग्राइंडर चलाया था तो ग्राइंडर की वजह से ये ल्यूमिनस का इन्वर्टर जो फूक गया था, फिर हमने सोलर इन्वर्टर लगाया। मतलब आप ये कह सकते हैं कि हम दोनों चीज़ कर रहे हैं, अपना हाउस होल्ड जो हमारा घर है, जो फार्म हाउस है, उसका सारा जो भी लोड है वो यहाँ से चल रहा है इस जुगाड़ से, और जो खेत का है और जो हमारा पूल भरता है, ठीक है, हमारे पीने का पानी भी वो सब कुछ यही चलाता है।
आइए मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। ये आप देख रहे हैं जो एक्स्ट्रा हमने जुगाड़ पारस ने बताया था, ये जुगाड़ से हमारे ये दो आए हुए हैं पैनल, जिससे 350 वाट का पैनल है, 700 वाट की हमारे उससे हो जाती है, और 300-300 वाट के हमारे ये दो हैं, 700 और 600, 1300 वाट का हमारा घर में ही कंज्यूम होता है। और 300 वाट के 8 पैनल है, 2400 वाट। 2400 वाट से हमारी जो डीसी मोटर वो चलती है, जो हमारी पानी की फार्म की कैपेसिटी कमी को पूरा करती है और हमारे खेतों की सिंचाई करती है। तो हमने एक पंथ दो काज मैंने कहा था आपको, एक पंथ दो काज में मतलब यही है, हमने मोटर एक लगाई हुई है और काम हमारे दो चल रहे हैं, क्योंकि सोलर सिस्टम से हमारे घर की भी कंजम्पशन पूरी हो रही है और हमारे खेत की सिंचाई भी हो रही है। और एक पिछले 4 साल में हमें एक भी पैसा बिजली का बिल नहीं देना पड़ा और ना भविष्य में देना पड़ेगा। आप जो ये पैनल देख रहे हैं, इसकी जो है 25 साल की गारंटी है। इसमें बस ये ध्यान रखना आपको कि आपको कोई पत्थर मार देगा तो टूट सकता है, या कोई बंदर या कोई नुकसान कर जाए जानवर, इस वजह से हमने बाउंड्री के अंदर रखा हुआ है।
हमें तो बाउंड्री के अंदर है, हमारा तो अंदर है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात हमें नहीं है,
और आप ये देखिए, हमने आसपास पेड़ जरूर है, लेकिन इसके ऊपर किसी भी पेड़ की छाया नहीं आती है।
छाया नहीं आती है
अभी 5 बज गए शाम के, आप देख रहे हैं पूरे पैनल पे धूप आई हुई है, कोई छाया नहीं आई है। हमने पेड़ ही इस तरह की प्लानिंग से लगाए हैं कि इसके ऊपर छाया ना आए।
जी। और देखो वो जो ऊपर देख रहे हो ना आप दोस्तों, ये बिजली को कैप्चर करने वाला, अगर बिजली गिरती है कहीं पे, ऐसे खेतों में गिरती रहती है, तो इन पैनलों पे ना गिर के वो वहाँ गिरेगी, क्योंकि वो तांबे का बना हुआ है, ठीक है।
वो इसलिए है, आप देख रहे हैं जैसे बड़ी बिल्डिंगों में आपने देखा होगा बिजली गिरती है, वहां भी वो सिस्टम लगा हुआ होता है, किसान का नुकसान ना हो इसलिए ये सिस्टम भी लगा के दिया है कि कोई बिजली गिरे कोई हमारा नुकसान ना हो।
नहीं, जहाँ सोलर पैनल लगते हैं ना वहाँ कंपलसरी होता लगाना, ठीक है ना।
जी।
अच्छा दोस्तों, जो मेन मुद्दे की बात है, सेविंग की बात कर रहे हैं हम, बचत की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे जैसे जो किसान भाई सब्जियों की खेती करते हैं, ड्रिप लगाते हैं, उनके लिए तो बहुत बढ़िया चीज़ है ये
जो छोटे फार्मर हैं, बागवानी करते हैं, जिनकी कैपेसिटी नहीं है बिजली लेने की, इतना खर्चा होता है, उनके लिए ये, क्योंकि सरकार सब्सिडी दे रही है, इसमें उन्हें फ्लड इरिगेशन से ना करके ड्रिप इरिगेशन से करेंगे, बहुत अच्छा सिस्टम रहेगा, उससे और फायदा होता है, घास भी नहीं होती है खेतों में।
जी। अब दोस्तों इसका मैकेनिज्म जो है मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। ये जो प्लेटें हैं, 10 प्लेटें, 3 किलोवाट की टोटल इनकी कैपेसिटी हो गई। और ये जो इसमें होता है सिलिकॉन होता है, ये डीसी करंट बनाता है, सोलर से लाइट लेके डीसी करंट बनाता है। और ये तारों के थ्रू डीसी करंट जाता है कंट्रोलर में। कंट्रोलर में एक एमसीबी लगी हुई है और स्विच लगा हुआ है, उसे ऑन करना है। विद इन 5 to 6 seconds आपका पानी आ जाएगा।
डिलीवरी जो है 2 इंच की आती है, 2 इंच का पाइप भर के आता है और खूब प्रेशर से मारता है, आप देख सकते हैं जी।
डिलीवरी 2 इंच की है, हाँ वो हमने 2 इंच कर रखा है, वो हमने 2 इंच कर रखा है, वैसे 2.5 इंच का रिकमेंडेशन है, है ना।
हाँ हाँ
और इसमें 3 HP की मोटर लगी हुई है, DC motor है, वो भी
हाँ, 2250 वाट की जी।
2250 वाट की मोटर है।
हाँ, पैनल 2400 वाट के 8 पैनल हो गए।
तो पैनल तो ज़्यादा ही हो गए ना उस हिसाब से,
हम 8 पैनल पे चला लेते हैं और 2 पैनल अपने हाउस होल्ड के लिए।
हाउस होल्ड के लिए यूज़ कर लेते हैं।
लेकिन जब हमें हाउस होल्ड की कंजप्शन कम होती है तो हम 10 पैनल पे भी चलाते हैं इस मोटर को।
10 पे डिस्चार्ज ज़्यादा आएगा, प्रेशर ज़्यादा रहेगा।
हाँ, पानी ज़्यादा आएगा उससे।
और जैसे मैं बताऊँ DC वो वाली मोटर हो गई, और उस DC current को ही हम यहाँ पे इन जुगाड़ की वजह से, जैसे आप देख सकते हैं तार जो हमने लगा रखे हैं, ये प्लस और माइनस जाके सीधा इन्वर्टर के अंदर जा रहे हैं ये, और ये DC current को AC current में कन्वर्ट कर रहे हैं। बैटरी भी चार्ज हो रहा है, घर का लोड भी चल रहा है इसमें। और जो आप ये स्ट्रक्चर देख रहे हैं ना सारा, ये सब हमें इस योजना के अंदर मिला है। और जब आप इसे लगवाने गए थे, पता करने गए थे, तो इसमें और भी तो थी, जैसे 3 किलोवाट की, 5 किलोवाट की भी थी, 10 किलोवाट की भी थी। और कैसे आपने अप्लाई किया था इसके बारे में बता दो।
ऐसा है, जो 3 किलो वाट की है ये है छोटे किसानों के लिए, जिनकी 1 एकड़ से 2.5 एकड़ की ज़मीन है, उन्हें 3 किलो वाट ही मिलेगा। वो चाहेंगे भी 5 किलो वाट तो मिलेगा नहीं।
जी
और जो 2.5 एकड़ से 5 एकड़ वाले फार्मर हैं उनको 5 किलो वाट वाली योजना मिलती है।
जी,
उससे ऊपर जो 10 किलो वाट या 750 वाट की, 7.5 किलो वाट या 10 किलो वाट की होती है, जो और थोड़े बड़े किसान हैं उनके लिए मिलती है। हमें क्योंकि हम कैटेगरी हमारी सबसे लोअर वाली थी 3 किलो वाट वाली, तो उसमें हमारा उस समय 56,580 का डीडी लगा था और वो हमने बैंक से डीडी बनवाया, साथ में बोरिंग सर्टिफिकेट तहसील से बना हमारा। और खतौनी लगती है कि आपके पास इतनी ज़मीन है, वो जिला कृषि अधिकारी के ऑफिस में जमा कराने पड़ते हैं पेपर। ये योजना जो मिलती है फर्स्ट कम फर्स्ट गेट वाले सिद्धांत से मिलती है, यानी आपकी अगर एप्लीकेशन पहले लग गई है तो आपको मिलेगी।
मतलब लिमिटेड आती है ये, है ना,
लिमिटेड आती है, कुछ कनेक्शंस होते हैं और जिले में इतने कनेक्शन है, हर साल आते हैं और पर्टिकुलर टाइम पे आते हैं, और जो लोग पहले से पहुंच जाते हैं उनको ये मिल जाती है। हम सौभाग्य से उन लोगों में थे कि हमें ये योजना मिल गई।
फर्स्ट कम फर्स्ट है इसमें, है ना।
हाँ,
अच्छा, वैसे ऑनलाइन भी कहते हैं kusum yojana ऑनलाइन भी अप्लाई करते हैं, तो आपने ऑनलाइन अप्लाई क्यों नहीं करी है?
हमें ऑनलाइन के बारे में इतना भरोसा नहीं था, हमें लगा कि खुद जाके जो प्रैक्टिकली आप फिजिकली तौर पे जाएंगे, आप मिलेंगे अधिकारी से, वो आपको आश्वासन देंगे, तो हमें वो ज़्यादा अच्छा लगा। मेरे गांव में सबसे पहले योजना लेने वाला मैं हूँ। तब तक नहीं, और आ गई हैं, एक दो ने और ली है, लेकिन उनके 65,000 के डीडी लगे थे, उसमें गवर्नमेंट ने इन्वर्टर साथ में कर दिया।
अब भी नहीं है तो आ गई है। अच्छा
अब हमारे को इन्वर्टर अपना लगाना पड़ा था जी।
अच्छा अच्छा, वो इन्वर्टर नहीं है, वो अब एसी मोटर आ गई है, वो कन्वर्टर है, है ना।
हाँ, जो भी है, मतलब उसमें वो हमें नहीं था, हमारी डीसी है
वो थोड़ा अपग्रेड हो गया, अपग्रेड हो गया थोड़ा सा। हमारा डीसी में ही है, हमने इन्वर्टर अलग से लगवा रखा है इसमें।
जी।
अच्छा ये बताओ इन the end video में कि ये कैसी, आपको क्या एक्सपीरियंस ठीक रहा आपका,
मेरे को बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस रहा। इसमें एक दो डिमेरिट्स हैं इसके।
बताओ।
अगर बादल हो गए हैं 3-4 बार, जैसे सर्दियों में बादल हो जाते हैं, बरसात में बादल हो जाते हैं, तो आप ये मानिए कि 365 दिन में आपकी ये योजना या जो ये चलेगा आपका 300 दिन चलेगा लगभग, क्योंकि आप देखो सर्दी का कोहरे वाला मौसम होता है और कई बार बादलों वाला मौसम होता है, उस समय ये नहीं चलेगा।
अच्छा, हाँ हाँ जी,
इसके लिए धूप जरूरी है। जैसे आपने देखा था ना, कोई मिल गया हमें जादू कहता है धूप, तो ये समझो जादू है, इसको धूप जरूरी चाहिए।
जादू, धूप जी
तो धूप मिलेगी तो ये उतना ही अच्छा काम करेगा। आप देखिए अभी भी शाम के 5 बज गए हैं और अभी भी धूप आ रही है इसके ऊपर। तो ये 7 बजे तक जब तक धूप निकलेगी, जब से धूप निकलती है और जब तक धूप निकलेगी तब तक ये हमारा काम करता रहता है।
जी जी।
और हमारे पास बैटरी लगी हुई है जो इसे चार्ज कर देता है ये, और उससे हम रात को इसके जो पंखे चलाने, लाइटें चलानी हमारी उससे चल जाती है बैटरी।
दिन में लोड भी चलता है, रात को बैटरी चार्ज भी हो जाती है, ठीक है।
हाँ, हम बैटरी बढ़ाएं तो और ज़्यादा लोड हम इसका कंज्यूम कर सकते हैं।
अभी इसमें 5 स्टार फ्रिज चल पा रहा है, एसी कहें तो एसी नहीं चल सकता है इसके, क्योंकि हमारा इन्वर्टर छोटा है।
नहीं, एसी नहीं चलेगा।
इन्वर्टर बड़ा होगा तो एसी भी चल जाएगा, लेकिन ये ज़्यादा ठीक नहीं है एसी चलाना इस पर।
हाँ चल जाएगा। हमारा फ्रिज चल रहा है, पंखे चल रहे हैं, गांव में इतना ही ज़रूरत पड़ती है। और हमारा ये नेचुरल सराउंडिंग जो चारों तरफ खेत है, यहाँ टेम्परेचर ऑलरेडी ठंडा रहता है। आप देख रहे हैं चारों तरफ पेड़ पौधे भी हैं, इस वजह से यहाँ गर्मी कम लगती है।
और मैं आपको एक बात और बता दूं, जब भी पिताजी यहाँ पे आते हैं तो सीढ़ी लगा के ना साफ़ करते हैं। कल ही साफ़ किए हैं और फिर देखो धूल जम गई है इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी। कल अच्छे चमकाए हैं शैम्पू लगा के, लेकिन फिर भी इसके ऊपर थोड़ी थोड़ी धूल जम गई, क्योंकि अभी हवा भी चल रही है, आंधी भी आती है, ठीक है। तो रेगुलर इसको अगर साफ़ करते रहें तो अच्छा करंट पैदा करेंगे ये। और हमारे जो बिजली घर में हमने ये 2 पैनल एक्स्ट्रा जोड़े थे, क्योंकि लॉकडाउन के टाइम पे हमको लगा कि यार दो और बढ़ा ली जाएँ, और वहाँ पे हमारे लोकल में अवेलेबल भी थे, हमने माइक्रोटेक के लगवा लिए थे तब पैनल के। और अब हमें बिल्कुल भी दिक्कत होती ही नहीं, हमारा पानी भी चल जाता है इन 2 पैनल के भरोसे, मतलब एक्स्ट्रा 2 पैनल की वजह से, और हमारा जो है जो लोड है वो तो चल ही रहा है।
1050 गज में हमारा ये फार्म बना हुआ है, उसमें आप देखेंगे लाइट्स भी हैं, जो हमारा शेड है, डॉग का भी है, गोट का भी शेड है, हमारे अपने भी हाउस होल्ड कंजप्शन है, फ्रिज भी चलता है और हमारी मोटर भी चलती है, ये सारा इसी से चलता है।
तो दोस्तों पिताजी ने इतनी अच्छी जानकारी दी, डॉक्टर साहब ने इतनी अच्छी जानकारी दी आपको सोलर के बारे में, अपने इस सोलर बिजली घर के बारे में, हमारे बिजली घर के बारे में। मैं आशा करता हूँ इस वीडियो से नॉलेज मिली होगी। अगर किसी भाई को लगता है कि भाई मेरे लिए भी ये योजना बनी हुई है, मेरे को भी दिक्कत हो रही है, बिजली की बिल से मैं परेशान हूँ और प्लस रात को ट्यूबवेल में भी दिक्कत हो रही है, तो आप इसको लगवा सकते हैं अपने ब्लॉक में जाके। जल्दी मिलेंगे आपसे एक नई और दमदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।